जय हिंद। मारुति सुजुकी ने न्यू ब्रेजा को लॉन्च कर दिया है, बट ये अभी CSD में लिस्टेड नहीं हुई है। आप लोग सोच रहे होंगे कि हम तो यहाँ Toyota cars के CSD price देखने आए थे, तो मैं मारुति सुजुकी की क्यों बात कर रहा हूँ। तो बहुत से लोग ऐसे हैं कि जिनको लग रहा है कि मारुति सुजुकी ने न्यू ब्रेजा की प्राइसेज कुछ ज़्यादा ही बढ़ा दिए हैं, खासकर इसके वी एक्स आई वेरिएंट के। तो आप भी अगर ऐसा सोचते हैं तो आप लोगों के पास अभी भी मौका है ओल्ड ब्रेजा को CSD से परचेज करने का। जैसा कि आप जानते हैं कि Toyota Urban Cruiser Vitara Brezza ही है, बस बैज का डिफरेंस है। जहां ब्रेजा में सुजुकी का बैज आपको मिलता है, वहीं अर्बन क्रूजर में आपको टोयोटा का बैज मिल जाता है। इस वीडियो में हम Toyota Cars का July 2022 का CSD ex showroom price तो देखेंगे ही, इसके साथ में न्यू ब्रेजा वी एक्स आई वेरिएंट का टोयोटा अर्बन क्रूजर के मिड वेरिएंट के साथ एक शॉर्ट कंपैरिजन भी करेंगे, जिससे कि आपको डिसीजन लेने में हेल्प मिल जाएगी कि आपको न्यू ब्रेजा का CSD में लिस्टेड होने का वेट करना चाहिए या फिर अर्बन क्रूजर के साथ चले जाना चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, पर उससे पहले CSD से रिलेटेड वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशंस को भी ऑन कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल जाए। First car Toyota Urban Cruiser है। अर्बन क्रूजर के CSD प्राइसेस देखने से पहले इसकी कुछ बेसिक डिटेल्स देख लेते हैं। अर्बन क्रूजर में 3995 mm की लेंथ, 1790 mm की विड्थ और 1640 mm की हाइट मिलती है। इसमें 198 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया, 328 लीटर्स का बूट स्पेस मिल जाता है। अर्बन क्रूजर में 1.5 litre four cylinder naturally aspirated petrol engine मिलता है। ये 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ 4 speed torque converter type automatic के साथ भी अवेलेबल है। टॉर्क कन्वर्टर के साथ S H V S system यानी स्मार्ट हाइब्रिड सिस्टम भी मिलता है, जिसकी वजह से थोड़ी फ्यूल एफिशिएंसी अच्छी मिल जाती है। अर्बन क्रूजर के साथ 3 इयर्स या फिर 1 लाख किलोमीटर्स तक का वारंटी पैकेज मिल जाता है। अर्बन क्रूजर के टोटल 4 वेरिएंट्स मई मंथ में CSD पोर्टल पर लिस्टेड हैं। आप अब इसके ऑल 4 वेरिएंट्स के July 2022 के CSD ex showroom prices देख रहे हैं। इनमें से फर्स्ट वेरिएंट जो व्हाइट कलर में दिया गया है उसको CSD से ऑफिसर्स, जेसीओज एंड ओआर्स सभी लोग परचेज कर सकते हैं, और जो वेरिएंट्स येलो कलर में दिए गए हैं उनको CSD से ऑफिसर्स एंड जेसीओज परचेज कर सकते हैं, OR CSD से परचेज नहीं कर सकते हैं। और जो वेरिएंट रेड कलर में दिया गया है उसको CSD से केवल ऑफिसर्स परचेज कर सकते हैं। अगर पे लेवल के अकॉर्डिंग बात करें तो जिनका पे लेवल 3 8 6 है वो इसके व्हाइट कलर में दिए गए वेरिएंट को CSD से परचेज कर सकते हैं। जिनका पे लेवल 7 टू 9 है वो इसके व्हाइट एंड येलो कलर में दिए गए वेरिएंट्स को CSD से परचेज कर सकते हैं, और जिनका पे लेवल 10 एंड वो है वो लोग इसके सभी वेरिएंट्स को CSD से परचेज कर सकते हैं। तो ये तो हो गए अर्बन क्रूजर के CSD प्राइसेज। अब अगर अर्बन क्रूजर को न्यू ब्रेजा से कंपेयर करें तो अर्बन क्रूजर का जो मिड वेरिएंट है वो ब्रेजा में वी एक्स आई वेरिएंट के नाम से आता है। तो चलिए इन दोनों ही वेरिएंट्स को कंपेयर करते हैं। अभी आप अर्बन क्रूजर यानी ओल्ड ब्रेजा और न्यू ब्रेजा की फ्रंट साइड और रियर साइड लुक देख सकते हैं। लुक्स का ऐसा कि ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है, किसी को किसी कार की लुक अच्छी लगती है, किसी को किसी दूसरी कार की लुक अच्छी लगती है। अगर मैं अपना ओपिनियन दूँ तो जो न्यू ब्रेजा है इसके जेड एक्स आई और Z X I plus variant का तो ठीक है, बट जो एल एक्स आई और वी एक्स आई वेरिएंट है उनका जो फ्रंट लुक है वो मुझे इतना अच्छा नहीं लगा। इन कंपैरिजन जो ओल्ड ब्रेजा के एल एक्स आई और वी एक्स आई वेरिएंट का फ्रंट लुक था वो मुझे इससे ज़्यादा अच्छा लगता था। और वहीं अगर रियर लुक की बात करें तो रियर लुक मुझे न्यू ब्रेजा की ज़्यादा अच्छी लगी। तो आपको कौन सी न्यू ब्रेजा की लुक अच्छी लग रही है या पुरानी ब्रेजा की आपको लुक अच्छी लग रही थी, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। न्यू ब्रेजा VXI और अर्बन क्रूजर मिड वेरिएंट के कॉमन फीचर्स की बात करें तो इन दोनों ही वेरिएंट्स में आपको all four power windows, electrically adjustable and foldable ORVMs, manual day night IRVM, turn indicators on ORVMs, adjustable rear headrest, steering mounted controls, rear defogger, automatic AC और 16 inch wheels with full wheel covers जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। अब अगर न्यू ब्रेजा VXI variant के यूनिक फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको रियर एसी वेंट्स, न्यू ब्रेजा के बेस वेरिएंट से आपको मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ भी स्मार्ट हाइब्रिड सिस्टम मिल जाता है, जो कि अर्बन क्रूजर के केवल ऑटोमेटिक वेरिएंट्स के साथ ही आपको मिलता है। इसके अलावा इसमें आपको seven inch touch screen infotainment system भी मिल जाता है। और अब अगर अर्बन क्रूजर मिड वेरिएंट के यूनिक फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको dual LED projector headlamps with DRLs मिल जाते हैं, जो कि पहले ओल्ड ब्रेजा के VXI variant से मिलने शुरू हो जाते थे, बट न्यू ब्रेजा में ये अब केवल ZXI और ZXI plus variant में मिलते हैं। इसके अलावा इसमें आपको keyless entry with push button start stop भी मिल जाता है और साथ में इसमें आपको ड्यूअल फ्रंट ग्लो बॉक्स भी मिल जाते हैं। तो अभी आपने देखा कि न्यू ब्रेजा VXI variant में कुछ फीचर्स ऐड किए गए हैं तो कुछ फीचर्स VXI variant से हटा भी लिए गए हैं, जो कि अर्बन क्रूजर मिड वेरिएंट में अभी आपको मिल रहे हैं। इसके अलावा कुछ फीचर्स छोटे मोटे और भी हैं, जैसे कि न्यू ब्रेजा में आपको hill hold assist, electronic stability program जैसे फीचर्स मिल जाते हैं बेस वेरिएंट से ही। और वहीं आप अगर अर्बन क्रूजर लेते हैं तो इसके साथ आपको three years and one lakh kilometres तक का वारंटी पैकेज मिलता है, जो कि आप अगर कोई कोई भी मारुति सुजुकी की कार लेते हैं तो उसके साथ केवल दो साल और चालीस हज़ार किलोमीटर तक का ही मिल पाता है। और इसके अलावा अर्बन क्रूजर का जो मिड वेरिएंट है वो ऑफिसर्स, जेसीओज एंड ओआर्स सभी की लिमिट में आता है, बट जो न्यू ब्रेजा जब CSD में लिस्टेड होगी उसका VXI variant officers and JCOs की लिमिट में आएगा, ओआर्स की लिमिट में VXI variant नहीं आएगा, ओआर्स की लिमिट में केवल LXI variant ही आ पाएगा। तो अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको न्यू ब्रेजा का LXI variant चाहिए या फिर अर्बन क्रूजर का मिड वेरिएंट चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि जो ये इन्फॉर्मेशन आपने अभी देखी आपका ये डिसीजन लेने में कुछ हेल्प कर पाएगी। नेक्स्ट कार Toyota glanza है। ग्लांजा में 3990 mm की लेंथ, 1745 mm की विड्थ एंड 1500 mm की हाइट मिलती है। इसमें 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है, 318 लीटर्स का बूट स्पेस मिल जाता है। ग्लांजा में 1.2 litre four cylinder naturally aspirated dual jet petrol engine मिलता है। ये फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ AMT type automatic के साथ भी CSD में अवेलेबल है। ग्लांजा के साथ थ्री ईयर्स या फिर वन लाख किलोमीटर तक का वारंटी पैकेज मिल जाता है। ग्लांजा के टोटल फोर वेरिएंट्स जुलाई मंथ में CSD पोर्टल पे लिस्टेड हैं। आप अभी इसके ऑल फोर वेरिएंट्स का July 2022 का CSD ex showroom price देख रहे हैं। इसके फर्स्ट टू वेरिएंट्स जो येलो कलर में दिए गए हैं उसको CSD से ऑफिसर्स एंड जेसीओज परचेज कर सकते हैं। अभी ग्लांजा के किसी भी वेरिएंट को OR CSD से परचेज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसके जो base two variants E N S हैं वो CSD पोर्टल पे लिस्टेड नहीं है। जब वो CSD पोर्टल पे लिस्टेड हो जाएंगे तो वो ORs की लिमिट में आएंगे।
इसके अलावा जो next two variants red colour में दिए गए हैं उनको CSD से केवल ऑफिसर्स परचेज कर सकते हैं। अगर पे लेवल के अकॉर्डिंग बात करें तो जिनका पे लेवल थ्री टू सिक्स है वो इसके किसी भी वेरिएंट को CSD से परचेज नहीं कर सकते हैं। जिनका पे लेवल सेवन टू नाइन है वो इसके येलो कलर में दिए गए वेरिएंट्स को CSD से परचेज कर सकते हैं और जिनका पे लेवल टेन एंड वो है वो लोग ग्लांजा के सभी वेरिएंट्स को CSD से परचेज कर सकते हैं। जुलाई मंथ में Toyota Innova Crysta CSD portal पर लिस्टेड नहीं है। जब वो CSD पोर्टल पर लिस्टेड हो जाएगी तो मैं उसका सेपरेट वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो ये थे Toyota Cars के July 2022 के CSD ex showroom prices. ऐसे ही CSD में अवेलेबल कार्स एंड बाइक्स के हर महीने के अपडेटेड प्राइसेस के साथ में कार से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशंस को भी ऑन कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। जय हिंद।